सूपर बात आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल मेकिनिकल लबर्स में स्वागत है मैं मंदिप कुमार सिंग आज आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग टोपिक के लिए क्या हूं उन बच्चों के लिए जो अभी-भी 10 पास आउट हुए हैं और 12 पास आउट हुए ह जैसे कि आप जानते हैं अभी-भी आपका CBC का, ICSC का, जार्खन बोर्ड का और भी बहुत सारे बोर्ड का रिजल्ट आ चुका है और बहुत ही अच्छा परदसन रहा है और उन सभी भाईयों को जो सफल हुए हैं उन्हें बहुत-बहुत मुबारक हो और जो कुछ भाईयो अच्छे रिजल्ट नहीं लापा हैं उनके लिए भी उनके लिए भी एक बात कहूंगा कि महनत करते जाएए पीछे मत देखिये चलिए आज हम बात करते हैं कि जैसे 12 के बाद क्या करें एक सवाल आप सभी के दिमाग में चलना स्टार्ट हो गया होगा कि 12 के बात करना क्या है 12 के बाद मेट लें सइस्लें कॉमर्स लें आर्स लें मैं से किस्मी चुने अपना अगर आपको अपना भविस्य期 में थोड़ी इसविक नहीं हो रही तो आज हम आपके लिए कुछ बसिक डिटेल्स आपको बताएंगे कि क्या आपको चुनना चाहिए कि बेसिस पे आप को चुनना चाहिए तो ये मेरा हिंदी में है आपको समझने के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि यह हमारा मात्र भासा है और अपना मात्र भासा को गर्भ से कहना चाहिए कि हिंदी हमारा मात्रिभासा है इंग्लिस स्रिफ कोम्निकेशन लेंग्वेज है एक दूसरे से कोम्निकेट करने के लिए तो चलिए टाइम रवाद ना करते हैं आज आपके लिए टॉपिक लाया है तो जैसा के जानते हैं बारवी कच्छा के बार किन विशों में बनाए अपना भविस्यों के लिकर अगर आप भी चिंतिय थे तो इस मेरे वीडियो को जहूर देखें यह एक निरद जीवनानी सर का पोस्ट है जो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ जैसे कि हम सब जानते हैं कच्छा दस्वी तक हम सभी को एक जैसा विशे पढ़ाया जाते हैं और जैसे ही हम दस्वी कच्छा पास करते हैं तो हमें सब्जेक्ट चुलने का मौका मिलता है और हम वो सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं जिसमें हमाई रूची इंट्रेस्ट होत लेकिन बहुत से चात्र, चात्राओं को यह तैक करने में बहुत परिशानी होती है, कि 12 के बाद क्या करना चाहिए, यह 12 के बाद कौन सा कोर्स करें, क्योंकि हर विद्यारती चाहता है कि वो अपने छेत्र में आगे बढ़े और महारत हासिल करे, जिसे उसकी अपनी समाज में एक अलग पहचान बन सके, जब हम 2 साल अपने पसंदिदा सब्जेक्ट के साथ बारवी की परिच्छा उत्तिन पास कर लेते हैं, जो हमारे फ्यूचर भविश्य का एक टर्निंग पॉइंट होता है, क्योंकि बारवी बाद ही हम आगे की मास्टर डिगरी के लिए अपलाई दिशा तो देना चाहते हैं, लेकि उन्हें पता नहीं होता है, तो 12 के बाद क्या करें, इसलिए हमारे जो मेकनिकल यूटूब चैनल है, हिंदी सहायता की एक टीम है, उनकी पोस्ट आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ, जो आज आपको बताएगा, हम आपको सभी विश से को सही दिशा मिल सके, चलिए तो सुरू करते हैं, और एक एक करके आपको सही विशो को जनकाई देते हैं, 12 के बाद क्या करें, और वो भी हिंदी में, केरियर चुनना और राष्टा चुनना सब आपके हातों में होता है, आप अपने तरीके से चुन सकते हैं, आप में क् कोमर्ट्स और आर्ट्स विशे से थोड़ा ज्यादा मुस्किल होता है, इसका कारण यह है कि साइन्स, टेकनिकल और थिरोटिकल दोनों करूप में होता है, साइन्स सब्जेक्ट से ही बारवी पास किया हुआ स्टुडेंट किसी भी फिल्ड में जा सकता है, और अपना कर्य कि उड़ा सकता है, टुल्ड साइन्स में 3 तरह की गुरूप होते हैं, जो आपको नीचे बताएंगे हैं handicap, छी जया सपर्ले साइन्स, अशी्र दोनों करूप में जा सकते हैं, चुनन करूप म में जा सकते हैं, मेडिकल और इंजिनरी फिल्ड चलिए पहले हम आपको बताते हैं कि साइंस PCM वाले स्टुडेंट कहां कहां अपना करियर बना सकते हैं 12 मेहत के बाद क्या करें इन हिंदी में कई विद्यार्थों की रिचू गनीत विशे में होती है उन्हें गनीत के सवाल करना बहुत पसंद होता ऐसे विद्यार्थी 12 बाद इन विशों में अपने आगे के पढ़ाई कर सकते हैं जैसे बिटेक हुआ कई विद्यार्थी का सपन अधीक होती है अगर आपका भी सपना है कि आप इंजिनियर बने तो इंजिनियर बनने के लिए आपको बिटेक या बिए करना होगा या दोनों कोर्स को करने में ये चार वर्स का समय लगता है बिटेक या बिए करने के लिए आपको बारवी PCM से पास्ट होना ज़री है जिसे Physics, Chemistry और Math याद रहे कि बिटेक या बिए करने के लिए आपको JEE में एडवांस एक्जाम पास्ट करना जोरी है बिटेक या बिए आप किसी भी सरकारी या प्रावेट कॉलेज से कर सकते हैं लेकिन अगर आप JEE में और एडवांस पास्ट करते हैं जो college आपको मिलता है उससे आपको कई फायदे मिलेंगे जही में एक्जाम private college में admission के लिए होती है और जही advanced exam सरकारी college में admission के लिए होती है BITIC या BEE में कई परकार के branch होती है जिसमें से आप अपनी रूची के नुशार कोई सी भी एक branch select कर उसका अध्यान कर सकते है आपका interest computer या information technology में है और आप बारवी PCM pass है तो आप Bachelor of Science in Information Technology BSC IT कर सकते है BSC IT करने के लिए आपको तीन वर्स का समय लगता है BCA क्या है तो Bachelor of Computer भी कैसा course है जिससे बारवी PCM pass वाले विद्यार थी तीन साल में पुरा कर सकते है इस course में वही student जाते हैं जिनकी रूची computer programming में होती है BCA course के बारे हम पुरी जनकारी पानी के लिए हमारे post है और आपको हम एक video भी इस पर बना के देंगे फुल डिटेल में अगर आप BCA में इंट्रेस्ट रखते हैं तो जिसे बैचलर ओफ कंप्यूटर अप्रिकेशन करते हैं चलिए टुवल बायो के बाद क्या करें जो PCB होता है अगर आप उन लोगों में से हैं जिनकी रूची डाक्टर फिल्ड में हैं तो आप कई परकार के medical courses कर सकते हैं हमने निच्चे आपको कुछ महत्कुन courses के नाम बता हैं जिने करने के लिए आपको बारवी PCB पास होना जरूरी है इसके अलावा भी बहुत से ऐसे courses हैं जिने बारवी PCB पास विद्यारती कर सकते हैं ठीक है चलिए समान अध्यान विसे हैं जो तीन घंटे के हैं ठीक है कि तो दोस्तो हम आपको बता चुके हैं कि 12 साइंस पास विद्यारती 21 की फिल्ड में जा सकता है वह इसे देखा जाए तो साइंस वाले पास विद्यारती घंटे कि अपना करियूर्ड बना सकते काते की फिल्ड जैसे दसी पास करने के बाद सबसे जादा लिया जाता है इसका एक कारन यह भी है कि कोमर्स वाला विदार्थी टेकनिकल और मेडिकल फिल को छोड़कर बाकी की फिल जैसे बिजनेस, फाइनेसियल, एकाउंटिंग आदी में जाने की रूची रखते हो तो चलिए हम आपको बताते हैं कि 12th कोमर्स पास विदार्थी किन-किन छेत्रों में जा सकता है C.A. जिने हम चार्टेड एकाउंटेड करते हैं 12th कोमर्स पास विदार्थी के लिए सबसे अच्छा और सबसे उत्म कोर्स है तो वह है C.A. का कोर्स इस कोर्स की सबसे बरी खासेत यह है कि C.A. करने के बाद आपको नौकरी के लिए इधा उधा भटकने के जरूत नहीं होती है क्योंकि हमारे भारत देश के साथ साथ पुरी दुनिया में C.A. की डिमांड बहुत जादा है C.A. का कोर्स 4.5 साल में सारे 4 साल के लगभग पूर्ण हो जाता है C.A. का कार फाइनेंसियल एवम वाइन्स देना, बिजनस एकांटिंग करना, टेक्स प्लानिंग करना आधी होता है तो अगर C.A. कोर्स को करने में रूची रखते हैं तो हमारे इस पोस्ट को C.A. क्या है, C.A. कैसे बने में आपको पूरी जनकारी मिल जाएगी अगर C.A. से इंटेशने रखते हैं जो विद्यारती, अगर C.A. की पूरी डिटेल आपको चाहिए तो आप बोले हम उनके लिए भी एक फुल विडियो आपको बना सकते हैं कि C.A. क्या है, कैसे है, क्यू है, कैसे करते हैं, क्या रोले, सारा कुछ चलिए, आप बात करते हैं, B.B.A. जैसे हम Bachelor of Business Administration करते हैं, अगर आपका सपना बरा बिजनेस बनने का है, तो आप B.B.A. कर सकते हैं, यदि आप MBA करना चाहते हैं, तो उसके लिए B.B.A. करना फायदे में रहेगा, B.B.A. भी एक Bachelor डिगरी है, जिसे पुरा करने में तीन सा का समय लगता है, यदि आप B.B.A. कोर्स के बारे में पूरी जनकारी पाना चाहते हैं, तो इसके लिए भी हम एक आपको वीडियो और आपके लिए हम पोस्ट परवाइड कर देंगे, फुल डिटेल के साथ, देखिए, आपको कोई भी डिटेलिंग चाहे, B.B.A. हो, C.A. करने में तीन साल का समय लगता है, अगर आप विताईच छेत्र या बिजनेच छेत्र में जाना चाहते हैं, तो आप B.B.A. कर सकते हैं, B.B.A. किया जा सकता है, इसके अलावा भी बहुत से आईसे कार रहे हैं, जिने 12th Commerce Pass विजारती कर सकता है, हमें नीचे हम सभी कोर्सों को लिज़ दिये, जैसे Become Account and Finance, Become Banking and Insurance, Cost and Work Accountant, Become Financial Markset, CS, जिसे हम Company Secretary करते हैं, 12th Arts के बाद क्या करें, जो विद्यारती Arts करना चाहते हैं, उनके लिए हैं, हाँ तो दोस्तों, हम आपको 12th के बाद जादतर किये जाने वाले विस्टों के बारे में लवख बता चुके हैं, अब आर्ट्स विसे की बात करें तो, इससे सबसे छोटा माना जाता है, लेकिन दोस्तों, ये सभी लोगों की अपनी अपनी सोच पर निर्भर करता है, आर्ट्स विसे में भी आगी बहुत सी आउसर हैं, जिसके द्वारा हम अपना भविश से स्रुक्षित कर सकते हैं, 12th Arts के ब अगर आप सरकारी नोकरी के चाहर रखते हैं, तो और सरकारी छेतर में अपनी सेवाएं देना चाहते हैं, तो बीए के साथ-साथ परतियोगी परिच्छा के त्यारी भी कर सकते हैं, क्योंकि बीए करने का फायदे ये होता है कि आपको परतियोगता परिच्छा में परिच्छा के त्यारी शुरू करते हैं अब बात करते हैं बेचलर ओफ एजुकेशन करते हैं अगर आप अपना सपना टीचर बनने का है और अगर आपको दूसरों को सिछित करना चाहते हैं तो आप सिंपल बी या किसी सब्जेक्ट में ओनर्स कर सकते हैं जैसे बी ओनर्स हि इत्यादीव उसके बाद आपको B.E.D. करने का या B.E.D. करने का कोर्स दो साल का होता है बी एक टीचर ट्रेनिंग कोर्स होता है जिसे करने के बाद ही आप टीचर की पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं जिसे बैचलर ओफ एजुकेशन करते हैं बी ए ए ए ए ए ए ए ए अगर आपको रूची नियाय चेतर के मतलव वकालत में है तो आप वकील या चर्ट बनना चाहते हैं तो आप LLB कर सकते हैं LLB कोर्स में आपको Arts के साथ लोग पढ़ना होता है या प्रसना का होता है ठीक है अगर आप LLB से फुल जंकारे चाहते हैं तो इसके लिए एक आ तीन वर्स आर्ट्स के सब्जेक्ट पढ़ने के बाद बाकी बचे दो साल में लोग के सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं क्रिमिनल लोग, एड्मिस्टेटिव लोग, कॉर्परेटिव लोग, पेटेंड लोग, इंटरनेशनल लोग और लेबर इसके अलावे में बहुत से आइसे कोर्स हैं जिने 12 आर्ट्स पास्विदार्थी कर सकता है हमने नीचे उन सभी कोर्सों का लिश्ट दिये जो आप देख सकते हैं फेशन डिजाइनिंग, होटा मेनेजमेंट कोर्स, जनलिजम जिसम पत्र कारिता बोलते हैं इवेंट मेनेजमेंट, बी एस डेवलो जिसम बैचलर आप सोचल वर्क्स करते हैं और ग्राफिक्स डिजाइनर कन्कुलूजन पूरा यही है कि 12 के बाद क्या करें तो हाँ तो अब आपको समझ आ गया हो कि 12 के बाद क्या क्या करें और कितने सारे भराइटी हैं आप अपने रूचिक अनुसार आपका जिसमें इंट्रेस्ट है उसके अनुसार आप चुने इसके अलावा अगर आप यह सर्च कर रहें कि 12 के बाद क्या कलेक्टर कैसे बने 12 के बाद IPS कैसे बने या 12 के बाद government चोग तो हमारी तो आप अस comment section बोलिए हम आपके लिए सारा बंदवस्त या वीडियो आपके लिए अच्छे से समझा के लाएंगे किसी भी बातों में अभखाओं में ना आएं और आप जिस छेत में जाना चाहते हैं उसके बारे में किसी विश्यस्यक से सला अवस्यलें क्योंकि यह सवाल आपके भविश्यका होता है इसमें लापरवाई ना रखें ऐसा ना हो कि आपका मित्र जो course कर रहा हो आप भी उसी पूरा करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है ठीक है अगर आपको किसमें और भी जनकारी चाहिए जैसे 12 के बाद BCA, BCOM, BED, BTEC, BE, BALV, BB, CA का पूर्ण जनकारी लेना चाहते हैं ठीक है फुल डिटेल लेना चाहते हैं तो बस आपको कमेंट सेक् आपके लिए हम पूर्ण सुद्ध हिंदी भासा में आज आपके लिए हम फिर से वीडियो लाएंगे तो वही वीडियो हम लाना चाहेंगे जिसमें बच्चों के ज्यादा रुच्ची होगा ठीक है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो अगर आपको मेरा दाने बादा